The reader में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज है 11 मई 2020 और हम डिस्कस करने वाले हैं 11 मई के Current Affairs के बारे में। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Telegram पे और Insta पे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये सारे Current Affairs आपको BPSC, SSC, RAILWAY और बैंक एग्जाम में आते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको आज के सारे Current Affairs के बारे में पता चल जाए। चलिए बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। तो इंटरनेशनल मदर्स डे 2020 कब मनाया गया है? 7 मई, 8 मई, 9 मई और 10 मई। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन डी 10 मई। जो ये मदर्स डे होता है ये लगभग 40 कंट्री जो है मदर्स डे मनाती है और ये 10 मई कोई फिक्स डेट नहीं है। ये एक्चुअली क्या है कि जो मई का जो मई का जो सेकेंड संडे होता है, सेकेंड संडे मतलब दूसरा जो रविवार होता है, तो मई के दूसरे रविवार को हर एक साल जो है ये मदर्स डे मनाया जाता है। और इन एक तरह से इंटरनेशनल कहना इसको बेमानी होगी नाम, लेकिन इसका इंटरनेशनल मदर्स डे है क्योंकि इसको मात्र 40 डे ही मई में सेलिब्रेट करते हैं। ऐसे अलग अलग देश में जो है अलग अलग डेट्स है। बढ़ते हैं आगे। किस राज्य में प्रवेश करने वाले प्रत्येक व्यक्ति के लिए टेस्ट को अनिवार्य बनाए जाने की घोषणा की है? अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, केरल और झारखंड। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की जो सरकार है, जो मुख्यमंत्री है, उन्होंने एक घोषणा किया है कि कोई भी इंसान जो अरुणाचल प्रदेश में कहीं से भी बाहर से प्रवेश करता है, उसके बॉर्डर के अंदर जाता है, तो उसको जो है कोरोना वायरस के जांच से होकर गुजरना होगा। वो बिना कोरोना वायरस का जांच कराए हुए अरुणाचल प्रदेश में नहीं जा सकता है। अगर बात करें अरुणाचल प्रदेश की तो आप मैप में देख सकते हैं ये अरुणाचल प्रदेश हमारा। अरुणाचल प्रदेश का गठन जो है 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को हुआ था। राजधानी इसका ईटानगर है। सीएम का नाम पेमा खांडू है और राज्यपाल का नाम बी डी मिश्रा है। अगला क्वेश्चन है, किसने कोविड नाइन्टीन के मरीजों की देखभाल करने वाले फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए किफ़ायती पाइप्स पीपीई किट्स विकास किया है? पीपीई किट्स का मतलब क्या होता है? Personal protective equipment. तो जो ये पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बनाया गया है उसका ऑप्शन है IIT Kanpur, IIT Delhi, IIT Bombay और आईआईटी गुवाहाटी। सही ऑप्शन है option A IIT Kanpur. IIT Kanpur ने जो है ये पीपीई मतलब बहुत ही सस्ती, ये पीपीई जो का कॉस्ट है वो सौ रुपये, मात्र सौ रुपये में ये पीपीई आपको मतलब डॉक्टर्स को मिल जाएगा। और जो ये फ्रंट लाइन वर्कर्स <coughs> सॉरी, तो जो फ्रंट लाइन वर्कर्स कौन होते थे? जो डॉक्टर्स हैं, जो नर्सेज हैं, वो जो डायरेक्टली जो है कोरोना वायरस के मरीजों के संपर्क में आते हैं, तो उन्हें हम फ्रंट लाइन वर्कर्स बोलते हैं। तो इनके लिए जो पीपीई किट्स होती है, मतलब जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होता है, वो बहुत ही ज़्यादा महंगी होती है। तो इन्होंने ये बहुत ही ज़्यादा सस्ती मात्र सौ रुपये में ये पीपीई किट का विकास किया है। किसने? आईआईटी कानपुर ने।
किसने फार्मा स्टार्टअप जेनरिक आधार में 50 परसेंट हिस्सेदारी खरीदी है? मुकेश अंबानी, रतन टाटा, अजीम प्रेमजी और अक्षय कुमार। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी रतन टाटा। रतन टाटा ने जो है, मैं आपको पिक्चर दिखा देता हूँ, ये रतन टाटा है और ये जो अर्जुन देशपांडे है, जिनका जो स्टार्टअप है जेनरिक आधार, ये जेनरिक आधार क्या करता है कि जो है दवाइयों की जो है बिक्री, मतलब दवाइयों को उपलब्धता कराता है ये। मतलब अगर <clears throat> ये क्या करता है कि इनकी जो कंपनी जेनरिक आधार, वो जो है दवाई को सीधे मैन्युफैक्चरर से सीधे जो है कस्टमर तक पहुंचाती है, जिससे दवाई का जो कॉस्ट है वो रिड्यूस होता है। तो रतन टाटा ने जो है इनकी कंपनी में पचास परसेंट शेयर खरीदे हैं, लेकिन कितने अमाउंट का खरीदना है उस अमाउंट को डिस्क्लोज नहीं किया गया अभी। और ये अर्जुन देशपांडे जो आप पिक्चर में देख रहे हैं यहाँ पे, ये अर्जुन देशपांडे है, तो ये जो है मात्र 18 साल के हैं। इन्होंने 18 साल की उम्र में ही इतनी बड़ी कंपनी खड़ी कर ली, जो रतन टाटा इनके सहयोगी बन गए हैं। तो बहुत ही गर्व की बात है इनके लिए। अगला क्वेश्चन है, watershed 1967 India's forgotten victory over China के लेखक कौन है? तो प्रोबल दासगुप्ता, विक्रम सेठ, अरुंधति राय और अमिताभ घोष। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन ए प्रोबल दासगुप्ता। ये जो एक आप सभी को जो है एक लड़ाई याद होगी 1962 की, जो वार थी, ये किसको बीच में था? इंडिया इंडिया और चाइना के बीच में। तो उसके बाद जो है एक और वार भी हुआ था 1967 में इंडिया और चाइना में। तो 1962 में तो चाइना जीत गया था, लेकिन जब 1967 की बात आती है तो उस समय इंडिया जीता था, उस बार में इंडिया जीता था। लेकिन इस बार को जो है, जो उस लड़ाई को भुला दिया गया है, तो उसी के ऊपर एक किताब लिखी गई है, watershed 1967 India's forgotten victory over China. मतलब हम उस लड़ाई को भूल चुके हैं। कोई भी अगर हम कभी बात करते हैं तो हम मात्र हम सिर्फ जो है 1962 की बात करते हैं, 1967 की बात हम कभी भी नहीं करते हैं। इवन बहुत लोगों को पता भी नहीं होगा कि 1967 में इंडिया और चाइना के बीच एक कोई लड़ाई भी हुई थी, थी। तो प्रोबल दास गुप्ता ने उस बुक को लिखा है जिसका नाम है watershed 1967 India is forgotten victory over China. ये पिक्चर है उस बुक की, देख सकते हैं यहाँ पे, और ये प्रोबल दास गुप्ता ने इसको लिखा है। लिटिल रिचर्ड का निधन हो गया, वह क्या थे? गायक, अभिनेता, लेखक और संगीतज्ञ, सॉरी राजनीतिज्ञ। सही ऑप्शन है ऑप्शन ए गायक। वह एक गायक थे और ये कहाँ के थे? तो यूएसए के। ये United State of State of America के रहने वाले थे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिटिल रिचर्ड है, इनका पिक्चर है। ये पिक्चर जो है लगभग बहुत पुरानी है, 1992 का है। तो आप समझ सकते हैं लगभग तीस साल पुरानी पिक्चर है। इनका जो है निधन हो गया है हाल ही में, दो दिन पहले। और इनके बारे में एक इंटरेस्टिंग कहानी कही जाती है कि इनके पिता को जो है संगीत पसंद नहीं था, मतलब इनका गाना गाना पसंद नहीं था। तो इसके लिए इन्हें मतलब गाने का इतना ज़्यादा पैसन था कि इन्होंने अपने पिता का घर छोड़ दिया था गाना गाने के लिए। और अभी हाल में ही ये स्वर्ग सिधार गए हैं।
यूएनईपी के नए गुडविल एम्बेसडर कौन बने हैं? अक्षय कुमार, दिया मिर्जा, प्रियंका चोपड़ा और टॉम क्रूज। सही ऑप्शन है option B Dia Mirza. Actually Dia Mirza जो है, जो यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम है, उसकी जो है पहले से ही Dia Mirza ambassador, goodwill ambassador थी। और दिया मिर्जा के जो कार्यकाल है, मतलब कार्यकाल को बढ़ा के दो हज़ार बाईस तक कर दिया गया है, मतलब इन कार्यकाल को दो दो साल और बढ़ा दिया गया है। तो दिया मिर्जा जो है इसकी गुडविल एम्बेसडर है किसकी? यूएनईपी की। अच्छा, अगर टॉम क्रूज की बात करें तो टॉम क्रूज ने जो है हाल ही में घोषणा की थी कि जो है नासा के साथ मिलकर, मतलब नासा ने घोषणा की थी कि टॉम क्रूज जो है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है आईएसएस, वहाँ पे एक फिल्म, फीचर फिल्म की शूटिंग करेंगे। तो स्पेस में जो है पहली, मतलब किसी फीचर फिल्म की शूटिंग करने वाले पहले जो अभिनेता है वो टॉम क्रूज बन जाएंगे अगर ये करते हैं तो। अगर बात करें यूएनईपी की तो यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम इसका फुल फॉर्म है। हेडक्वार्टर इसका नैरोबी केन्या में है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का नाम इंगर एंडरसन है जो डेनमार्क से रहने वाले हैं और इसका जो स्थापना हुआ था वो पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड किसे मिला है? तो फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है लगभग जो है चौदह देशों को जो है सत्रह लोगों को फ्रीडम ऑफ स्पीच का अवार्ड मिला है। तो इंडिया की तरफ से इसे किसे मिला है? सुधीर चौधरी, सिद्धार्थ वरदराजन, अर्नब गोस्वामी और रवीश कुमार। तो सही ऑप्शन है option B Siddharth Varadarajan. Siddharth Varadarajan जो है एक जो मतलब का मतलब एक जो पत्र द वायर क्या है, एक न्यूज न्यूज वेबसाइट है और ये बहुत ही ज़्यादा प्रोपोगंडा फैलाती है द वायर. आप इसको, इसके ऊपर आपको बहुत ही ज़्यादा झूठ ही झूठ देखने को मिलेंगे। तो द वायर के जो है सह संस्थापक मतलब को फाउंडर है सिद्धार्थ वरदराजन, तो इनको जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच का अवार्ड मिला है। अच्छा, फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड देता कौन है? तो ये जो है डसेज वैले जो है डी डब्ल्यू जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच का अवार्ड देती है। इसकी स्थापना तीन मई उन्नीस सौ तिरपन को हुआ था। हेडक्वार्टर इसका बॉन जर्मनी में है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अच्छा, अगर हम एक चीज़ पीछे देख लेते हैं कि रवीश कुमार की बात करें तो रवीश कुमार को जो है रोमन मैग्सेसे अवार्ड किसे मिला था? तो रवीश कुमार को मिला था इंडिया की तरफ से। सैमसंग ने सैमसंग पे डेबिट कार्ड, ये जो है सैमसंग पे डेबिट कार्ड लॉन्च करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? S B I, I C I C bank, Sofi और गूगल। सही ऑप्शन है ऑप्शन सी सोफी। सोफी क्या है? तो सोफी एक कंपनी है, मतलब इसका ये लोगो है, देख सकते हैं। सोफी का फुल फॉर्म है सोशल फाइनेंस आईएनसी। ये एक अमेरिकन कंपनी है और इंडिया में आने के कारण इसका सोशल फाइनेंस आईएनसी इसका नाम रखा गया। स्थापना इसका दो अगस्त दो हज़ार ग्यारह में हुआ था। सीईओ का नाम एंथोनी हिनोटो है। हेडक्वार्टर इसका सैन फ्रांसिस्को यूएसए में है। और इन्होंने जो है सैमसंग पे डेबिट कार्ड लॉन्च करने के लिए सैमसंग ने इसके साथ समझौता किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, और अंतिम क्वेश्चन है, पहली स्वदेशी corona antibody testing kit ELISA किसने बनाया है? तो हमारे ऑप्शन है ISRO, ICMR, National Institute of Virology Pune और एम्स। तो सही ऑप्शन है option C, National Institute of Virology Pune. इन्होंने जो है पहला जो है स्वदेशी कोरोना एंटीबॉडी टेस्टिंग किट बना बनाया, जिसका नाम इन्होंने एलिसा दिया है। अब देख लीजिए, ये एंटीबॉडी होता क्या है, तो जब भी हमारे बॉडी में किसी वायरस का आक्रमण होता है तो हमारी बॉडी जो है क्या करती है कि उससे लड़ने के लिए एक एंजाइम बनाने लगती है, मतलब एक एंटीबॉडी बनाने लगती है। तो आपके बॉडी में कितना एंटीबॉडी है, अगर आपके ऊपर वायरस का अटैक हुआ है, कोई कोरोना से संक्रमित व्यक्ति है, तो उसके बॉडी में एंटीबॉडी बन रही है या नहीं बन रही है, ये इस इससे डिपेंड करता है कि वो इंसान जो है कितना वायरस से लड़ पाएगा। तो एंटीबॉडी टेस्ट करने के लिए क्या होता है कि हमें जो है अभी तक जो है फॉरेन के ऊपर, मतलब विदेशों से जो है हमें एंटीबॉडी टेस्टिंग किट मंगाना होता था, जो बहुत ही ज़्यादा महंगा भी पड़ता था। तो जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है पुणे की, इसने जो है एलिसा नाम का एक टेस्टिंग किट बना दिया है और इस पूरी तरह स्वदेशी टेस्टिंग किट होगा, जिससे हमें जो है दूसरे देशों के ऊपर इस टेस्टिंग किट के लिए निर्भर होने की ज़रूरत नहीं होगी। अच्छा, अगर आप नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की जगह जो है अगर बात करें वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, तो यहीं से जो है वुहान वायरस या कोविड नाइन्टीन की शुरुआत हुई थी, ये आप याद रखिएगा। दोस्तों वीडियो यहीं पे खत्म होता है। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आगे की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में कुछ नए Current Affairs, कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।